तो देखते हैं क्या है fajans rule. तो fajans rule बेसिकली आपको ये बताता है कि कोई भी ionic compound कभी भी 100% आयनिक नहीं होता है। कोई भी ionic compound कभी भी 100% आयनिक नहीं होता है। No bond is 100% ionic, every bond have some covalent character. यानी हर बॉन्ड में कुछ ना कुछ covalent character जरूर होता है। कोई भी ionic compound कभी भी 100% आयनिक नहीं होता है। अब ये कितना परसेंट covalent character आएगा ये डिपेंड करता है polarization के ऊपर कि compound के अंदर कितना polarization डेवलप हुआ। अब ये polarization क्या चीज है, तो आपको ये बात पता होगी कि ionic compound cation और anion को मिलाने के, के बाद बनता है। anion size में बड़ा होता है, cation size में छोटा होता है। तो जैसे ही एक cation है anion के पास आता है तो anion cation के electron cloud को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। ये प्रोसेस कहलाती है डिस्टॉर्शन। क्या कहलाती है? डिस्टॉर्शन। और ये डिस्टॉर्शन जितना ज्यादा होगा covalent character उतना ज्यादा आ जाएगा। बात आ गई समझ में? यानी कि ionic compound के अंदर ये डिस्टॉर्शन जितना ज्यादा होगा covalent character उतना ज्यादा हो जाएगा। यानी डिस्टॉर्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हुआ? covalent character के। Distortion is directly proportional to percentage of covalent character. Got it? Distortion जितना ज्यादा आएगा covalent character उतना ज्यादा होगा। अब ये डिस्टॉर्शन किस बात पे डिपेंड करता है? तो ये डिस्टॉर्शन डिपेंड करता है anion size में कितना बड़ा है या cation size में कितना छोटा है, साथ ही साथ cation के ऊपर चार्ज क्या है। यानी कुल मिलाकर के आप ये समझो कि covalent character डिपेंड करता है cation के चार्ज पर और cation के size पर। cation size में जितना छोटा और उसके ऊपर जितना ज्यादा चार्ज होगा covalent character उतना ज्यादा आएगा, यानी डिस्टॉर्शन anion का उतना ज्यादा होगा। गॉट इट? यानी anion के electron cloud का डिस्टॉर्शन उतना ज्यादा होगा। तुम्हारे पास LiCl, NaCl, KCl है, तीनों में Cl की वैल्यू तो सेम ही है। सबसे छोटा cation किसका है? लिथियम का। और सबसे बड़ा cation किसका है? पोटेशियम का। चार्ज तीनों पे सेम है। तो जिसका cation सबसे छोटा होगा उसमें covalent character की वैल्यू उतनी ज्यादा होगी या नहीं होगी? ये बात आ गई समझ में? तो सबसे ज्यादा कोवेलेंट कौन हुआ? LiCl। और सबसे कम कोवेलेंट कौन हुआ? KCl। Got it? Covalent character directly proportional किसके होता है? तो कोवेलेंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है anion के size पर। anion का size जितना बड़ा से बड़े से बड़ा होगा covalent character उतना ज्यादा आएगा। Greater is the size of the anion, more is the distortion, more is the covalent character. अब LiCl, LiBr, LiI और LiF में से सबसे बड़ा anion किसका है? आयोडीन का, क्योंकि cation तो सब में सेम है। तो जिसमें जितना बड़ा anion होगा covalent character उतना ज्यादा होगा। तो सबसे ज्यादा कोवेलेंट कौन हुआ? लिथियम आयोडाइड। और सबसे ज्यादा आयनिक कौन हुआ? Lithium fluoride. Got it? तो most covalent is lithium iodide and most ionic is lithium fluoride.
अब अगर तुम्हारे पास दो कैटायन है, एक पोटेशियम आयन है और एक कॉपर आयन है, और अगर दो कैटायन है, दोनों के ऊपर चार्ज भी सेम है, दोनों का साइज भी सेम है, तो ऐसी सिचुएशन में उस कोवेलेंट, उस कैटायन का covalent character ज्यादा होगा जिसमें कि स्यूडो कॉन्फ़िगरेशन लगी हुई है, यानी कि जिसमें कि डी ऑर्बिटल लगा हुआ है, यानी कि उस कैटायन के अंदर जिसके अंदर की डी ऑर्बिटल है उसका covalent character ज्यादा होगा, तो CUCl ज्यादा कोवेलेंट हुआ KCl से। Got it?